हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल नोटिफिकेशन को ज़रूर दबाएँ।
Jyotish Ratan Kendra चैनल में हमारे सभी प्रिय दर्शक गणों का बहुत बहुत हार्दिक स्वागत और अभिनंदन। मेरे प्रिय साथियों, मैं हूं आचार्य पंडित सर्वदानंद शर्मा और आज के इस कार्यक्रम में आपके लिए लेकर के आए हैं मासिक राशिफल। और ये मासिक राशिफल जो है माह नवंबर 2021 का है। लेकिन नवंबर राशिफल की हम चर्चा करें मेष राशि से लेकर के और मीन राशि तक, उससे पहले इस माह नवंबर में ग्रहों की गोचर में स्थिति क्या रहने वाली है, पहले उससे भी आपको अवगत कराएंगे, उसकी भी जानकारी आपको देंगे, क्योंकि उन ग्रहों की स्थिति के आधार पर ही जो ये राशिफल तैयार होता है और हम आपके सम्मुख लेकर के आते हैं, ये उसी पर आधारित होता है। और बीच में हमारे पास कमेंट बॉक्स में ऐसे अनेकों अनेक कमेंट्स भी आए हैं। उन्होंने कहा है कि हमको ग्रहों की स्थिति जो होती है उस माह की, उससे ज़रूर अवगत कराया करें गुरुजी। तो इसीलिए मासिक राशिफल की चर्चा करने से पहले हम आपको ग्रहों की गोचर में जो वर्तमान स्थिति रहने वाली है माह नवंबर में, उससे अवगत कराएंगे। और साथ ही आपको ये भी बता दें कि ये जो मासिक राशिफल है पूर्ण रूप से लगन राशि पर आधारित है, यानी कि आपके जो लगन भाव में जो राशि है उसी पर आधारित है, चंद्र राशि पर आधारित नहीं है। ये भी हम आपको यहाँ पर स्पष्ट करना चाहते हैं। तो आइए आपको ग्रहों की स्थिति से अवगत कराते हैं। सूर्यदेव 16 नवंबर 2021 को अपनी नीच राशि तुला से निकल रहे हैं। बहुत अच्छी खबर है सभी के लिए, 12 राशियों के जातकों के लिए। 16 नवंबर को ये निकल जाएंगे अपनी नीच राशि तुला से और अपनी मित्र राशि वृश्चिक में ये प्रवेश करने वाले हैं, जहां इनकी युति शत्रु ग्रह केतु के साथ बनेगी तथा 21 नवंबर से और माह के अंत तक अपने समग्रह बुध के साथ भी रहेंगे ये। मंगल ग्रह अस्त एवं मार्गी अवस्था में अपनी समराशि तुला में पूरे माह संचार करते रहेंगे तथा 16 नवंबर तक इनकी युति अपने मित्र ग्रह सूर्य के साथ रहेगी इस राशि में तुला में, तथा 2 नवंबर से 21 नवंबर तक अपने शत्रु ग्रह बुध के साथ भी ये रहेंगे। 29 नवंबर को ये पूर्व में उदय हो रहे हैं, यानी माह के बिल्कुल लास्ट में जाकर के उदय होंगे ये। बुध ग्रह 2 नवंबर से 21 नवंबर तक अपनी मित्र राशि तुला में अपने समग्रह मंगल के साथ बने रहेंगे, लेकिन ये 7 नवंबर को पूर्व में अस्त होंगे और 21 नवंबर को ये अपनी मित्र राशि तुला से निकलेंगे और अपनी सम राशि वृश्चिक में ये प्रवेश करेंगे, जहां इनकी युति अपने मित्र केतु और सूर्य के साथ माह के अंत तक बनेगी। गुरु बृहस्पति अपनी नीच राशि मकर में फिलहाल संचार कर रहे हैं अपनी समग्रह शनि के साथ सम राशि में, मार्गी एवं उदय अवस्था में। लेकिन 20 नवंबर को ये अपनी इस नीच राशि से निकल करके अपनी सम राशि कुंभ में प्रवेश करने जा रहे हैं 20 नवंबर से। इनकी भी स्थिति में सुधार होगा, ये भी अपनी नीच राशि से बाहर आएंगे 20 नवंबर को, जहां ये फिर पूरे माह के अंत तक बने रहेंगे कुंभ राशि में 20 नवंबर से लेकर आगे तक। शुक्र ग्रह पूरे माह अपनी सम राशि धनु में ही संचार करते रहने वाले हैं मार्गी एवं उदय अवस्था में। शनि ग्रह पूरे माह अपनी स्वयं की राशि मकर में मार्गी एवं उदय अवस्था में संचार करते रहेंगे तथा 20 नवंबर तक इनकी युति अपने ही इसी राशि में अपने समग्रह गुरु बृहस्पति के साथ बनने वाली है। और राहु अपनी मित्र राशि वृषभ में पूरे माह बने रहेंगे। केतु भी अपने मित्र राशि वृश्चिक में पूरे माह संचार करते रहेंगे, लेकिन 16 नवंबर से इनकी युति माह के अंत तक सूर्य के साथ और 21 नवंबर से माह के अंत तक अपने मित्र बुध के साथ रहेगी। तो ये थी जो ग्रहों की स्थिति माह नवंबर में गोचर में, जिससे हमने आपको अवगत कराया है जो स्थिति रहने वाली है। अब हम करेंगे चर्चा जो कन्या राशि के जातक हैं, यानी कि विर्गो असेंडेंट बेस्ड जो जातक हैं, उनके मासिक राशिफल नवंबर 2021 के विषय में, और आरंभ करेंगे आपके व्यवसाय से। तो देखिए मेरे प्रिय साथियों, मैं आपको बताना चाहता हूं कि जैसा कि मैं चार्ट में आपके ग्रहों की स्थिति को देख पा रहा हूं, उसके अनुसार मैं यही कहूंगा कि इस नवंबर माह में आप चाहे रोजगार में हैं अपने या फिर व्यापार में हैं, आपको कोई बहुत शुभ परिणामों की प्राप्ति तो होने नहीं जा रही है इस माह, लेकिन हाँ, मिले जुले परिणामों की प्राप्ति अवश्य आप कर पाएंगे। मिले जुले का यहां पर कहने का अभिप्राय यह है कि कुछ क्षेत्रों में कुछ कहीं कहीं आप ऐसा महसूस करेंगे, ऐसा अनुभव होगा आपको कि मेरा कार्य मेरे अनुसार नहीं हो पा रहा है जैसा मैं चाहता हूं, और कहीं आपको लगेगा कि भाई जैसा मैंने चाहा था वैसा ही हो गया, और कहीं ऐसा होगा कार्य आपको लगेगा कि ये कार्य मेरा बिगड़ गया, बिगड़ने जा रहा है, लेकिन बिगड़ते बिगड़ते भी वो अंत में संभल जाएगा, आप उसको संभाल पाएंगे। तो इस प्रकार की कुछ स्थिति रहने वाली है नवंबर के महीने में। मिले जुले परिणामों की प्राप्ति आपको होती रहेगी। और इसके अतिरिक्त जहां तक वित्तीय स्थिति की बात है, मैं बताना चाहूंगा कि वित्तीय स्थिति की भी ऐसे ही हालात रहने वाले हैं कि आय कभी कम कभी ज़्यादा, कभी रुका, या तो बीच में हो सकता है कि कुछ समय के लिए उसमें बाधा आ जाए, फिर आ जाए आपके पास कुछ समय के बाद, रुकने रुकावट के बाद धन की प्राप्ति कर पाएँ आप। ऐसे ही परिणाम आपको धन प्राप्ति में रहेंगे। जहां तक धन की सेविंग्स का सवाल है, संचय करने का सवाल है, तो मैं आपको बताना चाहूँगा कि इस माह आप धन की सेविंग का विचार अगर निकाल ही दें तो ज़्यादा अच्छा है, हो नहीं पाएगी। ऐसा लग नहीं रहा कि आप कुछ कर पाएँ। अगर कर भी लिया तो बहुत थोड़ा बहुत, मतलब ये माह आपकी संचय संचय को लेकर के, और अगर आपने किया तो भी आपको बड़ी बहुत मुशक्क़त करनी पड़ेगी, बहुत काफ़ी जोर लगाना पड़ेगा, प्रयास करने पड़ेंगे अधिक अपने धन, मतलब धन को सेव करने के लिए। तो इस प्रकार की स्थिति रहने वाली है। सुख सुविधाओं का लाभ आप प्राप्त करते रहेंगे। अगर आप कोई वाहन खरीदना चाहते हैं तो वे खरीद पाएंगे। अब मैंने जैसा कहा कि धन का संचय करने में आपको परेशानियों का सामना करना पड़ सकता है, ये तो मैंने एक बात कही। दूसरी बात मैंने ये भी कही कि जो आपके द्वारा किया गया धन संचय है वे भी आपके द्वारा निकाल करके खर्च किया जा सकता है। जैसा अभी मैं कह रहा हूँ कि आप कोई वाहन आदि भी खरीद सकते हैं, तो आपका वाहन आदि खरीदने में धन का खर्च हो, हो सकता है, जमा किए गए धन में से निकाल करके, ऐसे भी हालात बन सकते हैं। या कोई और घर के लिए कोई सुख सुविधा से संबंधित कोई चीज़ आप खरीद सकते हैं, उस पर धन का खर्च आपके हो सकता है। ये स्थिति रहने वाली है। प्रेम संबंधों को और विवाहित व्यक्तियों के जो वैवाहिक संबंध हैं उनके विषय में बताना चाहेंगे वो ये कि ये एक नवंबर से और 20 नवंबर के जो बीच का समय है, इस नवंबर के माह में आप अगर रिलेशनशिप में हैं पहले से ही और उसको अपने मैरिड लाइफ में कन्वर्ट होते देखना चाहते हैं तो कर पाएंगे। थोड़ी मुश्किलात आपको आएंगे पेश, थोड़ा सा परेशानियों का सामना करना जरूर पड़ सकता है, लेकिन अगर आपने दृढ़ निश्चय कर लिया तो निश्चित रूप से आप सफल हो जाएंगे। या फिर जो आगे अगर कोई आपकी ऐसी प्लानिंग है कि आप रिलेशनशिप में जाना चाहते हैं तो उसमें भी अगर आप प्रयास करेंगे तो कुछ परेशानियों के बावजूद आप सफल हो जाएंगे। विवाहित व्यक्तियों का जो वैवाहिक जीवन है वो माह के आरंभ से और महीने की 20 तारीख तक नवंबर की, ये थोड़ा सा तकलीफ में रहेगा, लेकिन 20 नवंबर के बाद वैवाहिक सुख तो बना रहेगा, आपस आपसी तालमेल बहुत अच्छा बना रहेगा, लेकिन 20 नवंबर के बाद जीवन साथी को थोड़ा स्वास्थ्य संबंधित समस्याएं बन सकती हैं, जिसका आपको ध्यान रखने की आवश्यकता है। पारिवारिक संबंध कैसे रहेंगे? पारिवारिक संबंध ये जो माह मैं देख पा रहा हूं, आरंभ से ही और माह के अंत तक, माह के आरंभ से और माह के मध्य तक तो कुछ ज़्यादा ही स्थिति खराब रहेगी। पारिवारिक सदस्यों के साथ तालमेल में कमी रहेगी काफ़ी, वैचारिक मतभेद भी रहेंगे, मनमुटाव भी होगा, एक दूसरे के सहयोग में कमी रहेगी जो आप महसूस करेंगे नवंबर के महीने में। लेकिन माह मध्य से थोड़ी सी कमी आ जाएगी इन चीज़ों में, जो ये इतनी कड़वाहट है उसमें कमी माह के मध्य से आनी शुरू होगी माह के अंत तक। लेकिन जो पहला फेस है पंद्रह दिन का नवंबर का, यह थोड़ा सा जरा ज़्यादा परेशानी वाला समय है परिवार के सदस्यों के लेकर के, संबंधों को लेकर। अब हम बात करेंगे छात्रों के विषय में। छात्रों के लिए कैसा रहेगा उनकी शिक्षा के लिए? देखिए, बताना चाहते हैं कि ये माह की एक तारीख से और 20 नवंबर तक का जो समय है, वे जो छात्र अपनी स्टडी कर रहे हैं, शिक्षा प्राप्त कर रहे हैं, उनके लिए मिला जुला समय रहेगा। अगर आपने थोड़ी ढील छोड़ दी पढ़ाई में तो परिणाम प्रभावित हो जाएंगे, और थोड़ा अगर आपने अपनी पढ़ाई को गंभीरतापूर्वक लिया तो आपके सामान्य परिणामों की प्राप्ति हो जाएगी। लेकिन 20 नवंबर के बाद परिस्थितियों में सुधार निश्चित रूप से होगा और परिणाम भी आपको अच्छे प्राप्त होंगे 20 नवंबर के बाद अपनी शिक्षा से संबंधित। संतान के लिए कैसा रहेगा? संतान के लिए भी मैं बताना चाहता हूं कि माता-पिता को माह के आरंभ से लेके और महीने की 20 तारीख तक बहुत ज़्यादा अपेक्षा नहीं करनी चाहिए, लेकिन उसके पश्चात धीरे-धीरे इम्प्रूवमेंट होगा। चाहे आपके संतान जो हैं किसी क्षेत्र में कार्यरत हैं या शिक्षा प्राप्त कर रहे हैं, जहां भी हैं, जिस क्षेत्र में भी हैं, 20 नवंबर के बाद पॉजिटिव रिजल्ट्स आपको प्राप्त होने शुरू होंगे अपनी संतान के द्वारा। बहुत स्पष्ट संकेत मिल रहे हैं। स्वास्थ्य कैसा रहेगा? देखिए, स्वास्थ्य के विषय में मैं बता दूं आपको, 20 नवंबर से तो स्वास्थ्य को लेकर के थोड़ा सा जरा ज़्यादा सचेत रहने की आवश्यकता है। वायु विकार, इंडाइजेशन, अपच जैसी समस्याएं बनेंगी 20 नवंबर के बाद, और उससे पहले भी छाती से नीचे की जो रोग हैं वो आपको परेशान करेंगे। तो आपको अपने सेहत का, स्वास्थ्य का ध्यान रखना है।
अंत में आपको मैं कुछ उपाय देना चाहता हूं। उपाय यही है कि सूर्य देव को प्रातः स्नान आदि से निवृत्त होकर के तांबे के कलश में जल अर्पित करें। सूर्य आदित्य सूर्य के लिए आदित्य हृदय स्तोत्र का पाठ करें, चाहे पाँच से दस ही मिनट करें, या फिर मंत्र का जाप करें, ओम घृणी सूर्याय नमः, इस मंत्र का एक माला या तीन माला ये करना है प्रतिदिन। मंगलवार के दिन संध्या के समय हनुमान जी के मंदिर में जाएं, वहाँ सरसों के तेल का दीपक जलाएं और वहीं पर बैठ करके या तो सुंदरकांड का पाठ करें, या हनुमान स्तोत्र करें, या हनुमान चालीसा, बजरंग बाण, हनुमान अष्टक ये करें। और अंत में आरती और बूंदी का या बेसन के लड्डू का प्रसाद अवश्य चढ़ाएं। गुरुवार के दिन क्या करना है? गुरुवार के दिन ये करना है कि केले के वृक्ष की पूजा करनी है, वो भी सिर्फ 20 नवंबर तक। और बुधवार के दिन गणपति जी के श्री चरणों में पान के पत्ते पे दो मोतीचूर के लड्डू रख करके चढ़ाएं। ये एक एक दिन करने हैं, एक दिन बुधवार के दिन, एक दिन गुरुवार के दिन। गुरुवार वाले तो सिर्फ 20 नवंबर तक करना है और एक दिन हफ्ते में मंगलवार के दिन संध्या समय। हाँ, सूर्य के जो करने हैं वो प्रतिदिन करने हैं प्रातःकाल। तो ये थे छोटे छोटे से उपाय, अगर आप करेंगे तो आप कष्टों से आपको मुक्ति मिलेगी। तो ये था आप कन्या लगन के जो राशि जातक हैं उनका मासिक राशिफल नवंबर 2021 का। मेरे प्रिय साथियों, आपको ये पसंद आया तो आप इसको लाइक अवश्य करें, चैनल को भी सब्सक्राइब करना ना भूलें, शेयर भी इसको अधिक से अधिक मात्रा में करें, बेल आइकन जरूर दबाएं ताकि आने वाले दिनों में जो भी हमारे कार्यक्रमों के नए वीडियोज़ हैं वे भी आप तक आसानी से पहुंच सकें और आप उन सभी का लाभ समय अनुसार प्राप्त कर सकें। इसी के साथ बहुत बहुत धन्यवाद। जय माता दी।